आप देख रहे हैं तेश्खवाट 24 और मैं हूँ आपके साथ प्राची पांडे मद्ध प्रदेश में कोरोना संक्रमाड की गती ने अब रफ्तार पकड़ ली है यहां 24 गंडे के भीतर 11,000 से अधिक नए संक्रमित मरेज मिले हैं जिसके बाद एक्टिव केसों की संक्या बढ़कर 16,000 के पार पहुँच गई है इधर प्रदेश में एक ही दिन के भीतर पांच मौते भी रिकॉर्ड की गई हैं जिसमें पांच दिन की नवजात बच्ची से लेकर 20 साल की युवती शामिल है बतादेगे प्रदेश में संक्रमर के बिगडते हालात को देखते हुए राजसर का जल्धी पावंदिया बढ़ा सकती है फिल्हाल सरकार पावंदियों को लेकर बिचार कर रही है दरसल प्रदेश में वीते 24 घंटे में 11,274 नए संक्रमित मरीजों की पिस्टी हुई है इसके साथ ही पांच मौते भी रिकॉर्ड की गई है वही प्रदेश के महानगरों के साथ साथ अब छोटे जिलों में भी संक्रमित मरीजों की संख्या सौके पार पहुँचने लगी है श्रनिवार को रिवा में भी कोरोना ने 12 शतक लगाया जहां एक दिन में 200 से अधिक नए केस मिले है इधर प्रदेश के महानगरों में राजधानी भोपाल में 2107, इंदोर में 3179, ग्वालियर में 730, जवलपूर में 740 नए संक्रमित्व केस मिले हैं आपको बता दे कि प्रदेश में कोरोना पर सियम लगातार समीक्षा बैठक ले रहे हैं और आमजन से कोविट गाइडलाइन का पालन करने के अपील कर रहे हैं ताकि कोरोना की रफतार धीमी हो सके